आज की चर्चा को हम कुछ मीठा और एनर्जेटिक बनाने का प्रयास करें। इसके लिए मैंने एक ग्लास शरबत लिया है और इसमें मैं कुछ बर्फ़ के टुकड़े डालती हूँ। आप भी ऐसा ही करते होंगे ना, जब गर्मी के दिनों में आपको ठंडे ठंडे शरबत पीने की इच्छा होती होगी तो आप देखते हैं कि कैसे ये बर्फ़ के टुकड़े पिघलने लगते हैं और इन बर्फ़ के टुकड़े के पिघलने के कारण ये पूरी शरबत ठंडी हो जाती है। तो अब हम ये जानने का प्रयास करते हैं कि वास्तव में ये बर्फ़ के टुकड़े पिघलते कैसे हैं। बर्फ़ के टुकड़ों को शरबत में डाला गया तो ये बर्फ़ के टुकड़े धीरे-धीरे पिघलने लगे और शरबत अब ठंडी होने लगी।
बर्फ पिघलने के लिए शरबत से ऊष्मा ग्रहण करती है तो शरबत ठंडी हो जाती है। यह ठंडी शरबत भी थोड़े समय के बाद कमरे के तापमान के बराबर हो जाती है, क्योंकि ऊष्मीय साम्यावस्था स्थापित हो जाती है। यह ठंडी शरबत ऊष्मा का अवशोषण तब तक करती है जब तक कि ऊष्मीय साम्यावस्था स्थापित नहीं हो जाती है। बर्फ पिघलने के लिए शरबत से गलन की गुप्त ऊष्मा के बराबर ऊष्मा अवशोषित कर लेती है।
यहाँ पर हमने गर्म चाय कप में रखी हुई है, कैसे इसमें से वाष्प निकल रही है। अब धीरे-धीरे वो वाष्प निकलना बंद हो गई, लेकिन फिर भी इसमें से ऊष्मा जो है वो निकल रही है। अब ये चाय भी धीरे-धीरे ठंडी होने लगी। तो ऐसा क्यों हुआ, अब हम जानने का प्रयास करते हैं। क्योंकि इसमें से ऊष्मा परिवेश की तरफ निकल रही है। तो जब कमरे का तापमान एवं चाय का तापमान दोनों समान हो जाता है तो यहाँ एक ऊष्मीय साम्यावस्था की स्थिति स्थापित होगी और इस वजह से ये चाय ठंडी होने लगती है। इस प्रकार हमने ये देखा ऊष्मीय साम्यावस्था की स्थिति स्थापित होती है। हमारे जीवन में बहुत सारे उदाहरण हैं जो कि ऊर्जा परिवर्तन से संबंधित है और यही हमारा अध्याय है THERMODYNAMICS या उष्मागतिकी। उष्मागतिकी या THERMODYNAMICS यहाँ दो शब्दों से मिलकर बना है, थर्मोस एवं डायनेमिक्स। थर्मोस का अर्थ होता है हीट और डायनेमिक्स का अर्थ होता है मोशन, मोशन ऑफ हीट। जैसे कोयले का दहन, कोयला जब जलता है उसमें से ऊष्मा उत्पन्न होती है। ईंधन का दहन हो रहा है यहाँ पे, जो एलपीजी गैस हम यूज़ करते हैं उसमें भी ईंधन का दहन हो रहा है। तो यहाँ पर जो अणुओं में संचित जो रासायनिक ऊर्जा है वह ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तित होती है। इसी तरह से कार में जो ईंधन का दहन होता है, यहाँ हम देखते हैं कि रासायनिक ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है और कार लगातार चलती रहती है।
तो यहाँ हम देख रहे हैं ऊर्जा एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित हो रही है। ऐसे बहुत सारे रासायनिक एवं भौतिक परिवर्तन हम देखते हैं जिससे उत्पन्न जो ऊष्मीय ऊर्जा है उसमें होने वाले परिवर्तन एवं उसमें मात्रात्मक संबंधों का अध्ययन किया जाता है इस THERMODYNAMICS के अंदर। उष्मागतिकी में हम ये जानेंगे कि कैसे ऊर्जा एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित होती है और विभिन्न जो भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन होते हैं उसमें ऊर्जा परिवर्तन किस प्रकार से होता है। उष्मागतिकी के जो नियम हैं वे पूर्ण रूप से मानवीय अनुभव पर आधारित हैं। इसका कोई भी सैद्धांतिक प्रमाण नहीं है और वे आज तक सही ही साबित हो रहे हैं और उम्मीद है कि आगे चलकर भी हमारे जीवन में होने वाली जो भी घटनाएँ हैं उष्मागतिकी के संबंधित, वो आज तक जैसे सही पाए गए हैं वो आगे भी सही पाए जाएँगे। तो उष्मागतिकी के जो सभी नियम होते हैं वो केवल स्थूल तंत्रों पर ही लागू होते हैं, यानी मैक्रोस्कोपिक सिस्टम पर ही लागू होते हैं। तो मैक्रोस्कोपिक सिस्टम जो है जिसमें बहुत सारे अणु, बहुत सारे परमाणु से मिलकर ये सिस्टम बना होता है और उन्हीं पर ये उष्मागतिकी के जो नियम हैं वे लागू होते हैं। यहाँ चूँकि हम केमिस्ट्री में उष्मागतिकी के बारे में जान रहे हैं तो ये एक केमिकल THERMODYNAMICS के नाम से जाना जाएगा, अर्थात केमिकल जो प्रोसेस है उसमें किस प्रकार ऊर्जा परिवर्तन होता है। इसी शाखा को हम कहते हैं केमिकल THERMODYNAMICS, कि किसी भी रासायनिक परिवर्तन में ऊर्जा परिवर्तन कैसे होता है। दूसरा, रासायनिक अभिक्रिया संभव है या नहीं है। तीसरा, कोई भी रासायनिक अभिक्रिया दिए गए दशाओं में वो किस हद तक संभव है। यहाँ पर किसी भी तंत्र के अंतिम अवस्था, प्रारंभिक अवस्था, इन दोनों पर यह निर्भर करती है। उष्मागतिकी के जो नियम हैं वे केवल स्थूल तंत्रों पर ही लागू होते हैं और उष्मागतिकी का जो क्षेत्र है वो अभिक्रिया दर एवं उसके क्रियाविधि के बारे में हमें कोई जानकारी प्राप्त नहीं होती है। तो ये इसके कुछ दोष हैं। जब कभी भी नए बंध बनते हैं तो पुराने बंध टूटने लगते हैं। तो नए बंधों का बनना और पुराने बंधों का टूटना, तो जब पुराने बंध टूटते हैं या बंध वियोजित होती है तो ऊर्जा की आवश्यकता होगी, और जब बंध नया बनता है तो ऊर्जा उत्सर्जित होती है। तो यहाँ पर दोनों चीज़ें हो रही हैं, बंध का बनना और बंध का टूटना। किसी भी रासायनिक परिवर्तन में जो ऊर्जा परिवर्तन है यह डिपेंड करेगा कि किसी भी बंध को तोड़ने के लिए कितनी ऊर्जा की आवश्यकता हुई और किसी भी बंध के बनने पर कितनी ऊर्जा उत्सर्जित होती है। उष्मागतिकी के नियम किसी भी तंत्र में तभी लागू होते हैं जब वह तंत्र साम्यावस्था की स्थिति में होता है। जैसे यदि हम एक उदाहरण लेंगे कि फ्लास्क है, फ्लास्क में गर्म चाय रखी हुई है, लेकिन कुछ समय के बाद वो धीरे-धीरे ठंडी होने लगती है।
तो चूँकि यह फ्लास्क है जो कि एडियाबैटिक सिस्टम ही है, लेकिन इसमें चाय जो रखी है वो धीरे धीरे ठंडी हो जा रही है। तंत्र परिवेश की तरफ ऊष्मा का प्रवाह कर देता है, तो जिससे एक साम्यावस्था की स्थिति बनी होती है, यानी फ्लास्क के अंदर रखी हुई चाय और जो वातावरण का तापमान है, दोनों तापमान एक समान हो जाता है। उष्मागतिक साम्यावस्था की स्थिति में हम देखते हैं कि यांत्रिक साम्यावस्था, रासायनिक साम्यावस्था एवं ऊष्मीय साम्यावस्था, ये तीनों ही शामिल होते हैं। उष्मागतिकी के जो नियम होते हैं वो प्रायः देखा गया है कि जो स्थूल तंत्र हैं उन पे अधिक लागू होते हैं। स्थूल तंत्र या मैक्रोस्कोपिक सिस्टम, ये क्या होते हैं? मैक्रोस्कोपिक सिस्टम जिसमें बहुत सारे अणु, परमाणु एवं मूलक होते हैं, और माइक्रोस्कोपिक सिस्टम में एक अणु या एक परमाणु से ही संबंध होता है। मैक्रोस्कोपिक सिस्टम को समझने के लिए चलिए हम एक उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर देखिए एक बॉयलर है। बॉयलर में जल गर्म होता है। जल गर्म होने पर भाप बनती है और ये भाप जो है वो टरबाइन को घुमाती है। ये टरबाइन जो है वो जनरेटर शाफ्ट से जुड़ी होती है फिर ये, और यहाँ से विद्युत का उत्पादन होता है। तो जल जब गर्म होता है तो हम देखते हैं कि टेम्परेचर और प्रेशर दोनों में वृद्धि होती है। तो जब टेम्परेचर और प्रेशर दोनों में वृद्धि होती है तो अणुओं की गति भी बढ़ेगी, ऊष्मा में भी वृद्धि होती है। तो यहाँ हम किसी एक अणु के व्यवहार को समझना हमारे लिए बहुत ही कठिन हो जाता है। तो यदि हम पूरे तंत्र में प्रेजेंट जितने भी अणु हैं, यानी कुल अणुओं के व्यवहार को समझना यहाँ पर अधिक आसान होता है। जो मैक्रोस्कोपिक सिस्टम होते हैं उष्मागतिक नियम को समझने के लिए सही होते हैं। अब हम ऊर्जा के रूपांतरण के बहुत सारे उदाहरण जो हमारे दैनिक जीवन में हमसे जुड़े हुए हैं उनको हम जानेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि विद्युत ऊर्जा का यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तन। तो आपने देखा होगा कि पंखा घूमता है या मशीन चलती है, तो ये क्यों होता है? क्योंकि विद्युत ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है। इसी तरह से रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा का उत्पादन होता है। जैसे कि कोई भी हम विद्युत रासायनिक सेल ले लेंगे तो उसमें रासायनिक क्रिया के फलस्वरूप विद्युत ऊर्जा का उत्पादन होता है। ऊष्मीय ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में जब परिवर्तित होती है तो इसका बहुत अच्छा उदाहरण है थर्मल पावर प्लांट। इसी तरह से विद्युत ऊर्जा का ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तन होता है, यानी हम विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं। आपने देखा होगा कि किस प्रकार से गीज़र है या हीटर है, उसमें विद्युत धारा प्रवाहित करने पर या विद्युत ऊर्जा उसमें ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तित होती है। तो इस तरह से हमने जाना कि ऊर्जा एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित होते रहते हैं। तो इन सब का संबंध उष्मागतिकी के प्रथम नियम से है। हम इसे आगे समझेंगे।
अब हम ये जानने का प्रयास करते हैं कि ऊष्मा उत्पन्न होती है तो हम उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। किसी भी अभिक्रिया में जब ऊष्मा अवशोषित होती है तो उसे हम ऊष्मा शोषी अभिक्रिया कहते हैं। लेकिन वास्तव में ये ऊष्मा आती कहाँ से है या ये ऊष्मा जाती कहाँ है रासायनिक अभिक्रिया से उत्पन्न होकर? तो इन सब पदों को समझने के लिए हमें उष्मागतिकी से संबंधित कुछ विशेष पदों को बहुत अच्छे से समझना है। सबसे पहले हम जानेंगे तंत्र, निकाय या सिस्टम। तंत्र, निकाय या सिस्टम क्या होता है? तो पूरे ब्रह्मांड का वह भाग जिसमें हम गुणों का अध्ययन करते हैं या जिसे प्रायोगिक और सैद्धांतिक अध्ययन के लिए चुना जाता है। तो ये जो तंत्र है ये सरल भी हो सकता है और जटिल भी हो सकता है। यहाँ पर ये तंत्र एक चाय का कप भी हो सकता है, मानव शरीर भी हो सकता है। अब हम जानेंगे परिवेश क्या है। तो तंत्र को छोड़कर पूरे ब्रह्मांड का शेष बचा हुआ जो भाग है वो कहलाता है परिवेश या सराउंडिंग। यहाँ पर जो परिवेश है वो पूरी तरह से तंत्र को प्रभावित करता रहता है। ये जो सीमा रेखा होती है ये काल्पनिक और वास्तविक भी हो सकते हैं, गतिशील भी हो सकते हैं और स्थिर भी हो सकते हैं। तो इस तरह से ब्रह्मांड का निर्माण जो है वो तंत्र एवं परिवेश के द्वारा होता है और तंत्र एवं परिवेश को पृथक करने के लिए जो रेखा है वो कहलाती है परिसीमा। तो पूरे ब्रह्मांड में तंत्र, परिवेश और बाउंड्री, तो इस तीनों को मिलाते हैं तो बनता है ब्रह्मांड या यूनिवर्स। अब हम जानेंगे कि तंत्र के कितने प्रकार होते हैं। ओपन सिस्टम, क्लोज सिस्टम और आइसोलेटेड सिस्टम। ओपन सिस्टम या इसे हम खुला तंत्र भी कहते हैं। इसका अर्थ है कि जहां तंत्र एवं परिवेश के बीच ऊर्जा एवं पदार्थ दोनों का आदान प्रदान हो सकता है, इसे हम खुला तंत्र कहते हैं। इस तंत्र की विशेषता ये होती है कि इसमें से पदार्थ एवं ऊर्जा का आदान प्रदान तंत्र एवं परिवेश के बीच लगातार होता रहता है। जैसे यहाँ पर हमने गर्म पानी लिया है तो इसमें से जो वाष्प है वो बाहर निकलती हुई दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर तंत्र एवं परिवेश के मध्य पदार्थ एवं ऊर्जा का लगातार आदान प्रदान हो रहा है। मनुष्य का शरीर ये भी एक खुला तंत्र का उदाहरण है। किसी भी खुले पात्र में होने वाली जो रासायनिक क्रिया है ये भी खुले तंत्र का उदाहरण होगा। अब हम जानेंगे बंद तंत्र या क्लोज्ड सिस्टम।
बंद तंत्र का अर्थ होता है कि जब तंत्र एवं परिवेश के बीच केवल ऊर्जा का आदान प्रदान हो, पदार्थ का आदान प्रदान न हो, तो उसे हम कहते हैं बंद तंत्र या क्लोज सिस्टम। इसके लिए हमने जाना एक उदाहरण कि
जैसे यहाँ पर हमने गर्म पानी लिया है तो इसमें से जो वाष्प है वो बाहर निकलती हुई दिखाई दे रही है। इसी स्टेनलेस स्टील के बर्तन में हम एक ढक्कन लगा देते हैं। अब यहाँ पर इसे जब हम छूते हैं बाहर से तो ये हमें गर्म महसूस होती है, क्योंकि यहाँ पर ऊर्जा का आदान प्रदान हो रहा है लेकिन पदार्थ का आदान प्रदान नहीं हो रहा है। देखिए इसमें से वाष्प बाहर नहीं निकल रही है।
तो कि स्टेनलेस स्टील के बर्तन में यदि गर्म दूध, चाय या गर्म जल को रखा जाता है और ऊपर से इसके ढक्कन को बंद कर दिया जाता है तो इसमें से ऊर्जा का आदान प्रदान तो होता है लेकिन पदार्थ का आदान प्रदान नहीं होता है। हम जो यूज़ करते हैं मोबाइल या लैपटॉप, ये भी बंद तंत्र का उदाहरण है। जैसे जैसे हम कार्य करते रहते हैं लगातार तो हम देखते हैं कि मोबाइल भी गर्म हो जाता है और जो लैपटॉप है वो भी गर्म लगने लगता है। तो अब हम जानेंगे विलगित निकाय क्या होता है या आइसोलेटेड सिस्टम से हम क्या समझेंगे। तो आइसोलेटेड सिस्टम का अर्थ होता है कि जब तंत्र एवं परिवेश के बीच ना तो ऊर्जा का आदान प्रदान हो और ना ही पदार्थ का आदान प्रदान हो, इसे हम आइसोलेटेड सिस्टम कहेंगे।
उदाहरण लिया थर्मस फ्लास्क। इसके अंदर या तो गर्म दूध, गर्म चाय या गर्म जल जो भी रखते हैं, कुछ देर तक ये गर्म ही रहता है। तो यहाँ पर ऊर्जा एवं पदार्थ किसी का भी आदान प्रदान तंत्र और परिवेश के बीच नहीं होता है। हालांकि कुछ समय के बाद इसमें रखा हुआ जल या दूध धीरे-धीरे ठंडा होने लगता है, लेकिन थर्मस फ्लास्क एक विलगित तंत्र की तरह ही कार्य करता है, क्योंकि इसमें से पदार्थ एवं ऊर्जा का आदान प्रदान परिवेश के साथ नहीं होता है।
ब्रह्मांड को भी हम विलगित तंत्र के रूप में समझ सकते हैं। अब हम समझेंगे निकाय की अवस्था या किसी भी तंत्र की अवस्था क्या होती है। तो तंत्र की अवस्था का संबंध जो है उस तंत्र में स्थित जो भी स्थूल गुण होते हैं उसमें उनके मान निश्चित होने चाहिए और इसमें से किसी में भी यदि परिवर्तन होता है तो उस तंत्र की जो अवस्था है वो बदल जाती है। तो यहीं से हम समझ सकते हैं अवस्था फलन के बारे में कि तंत्र के मापे जाने वाले ऐसे गुण जो कि तंत्र की प्रारंभिक एवं अंतिम अवस्था पर निर्भर करते हैं, उस तक पहुंचने में उसने किस पथ का प्रयोग किया है इससे वो संबंधित नहीं होता है। केवल वह तंत्र की प्रारंभिक अवस्था एवं अंतिम अवस्था पर निर्भर करता है, तो इसे हम अवस्था फलन कहते हैं। कुछ ऊष्मागतिक पैरामीटर होते हैं जो निर्धारित करते हैं कि इनमें परिवर्तन होने पर उस तंत्र की अवस्था में भी परिवर्तन हो सकता है।
यहाँ हम एक गैसीय तंत्र का उदाहरण ले लेते हैं। जैसे किसी भी गैसीय तंत्र को हम टेम्परेचर, प्रेशर, वॉल्यूम या मोलों की संख्या या द्रव्यमान के द्वारा व्यक्त कर सकते हैं। लेकिन यदि मान लीजिए इसमें से किसी भी गुण में परिवर्तन होता है तो उस तंत्र की अवस्था में भी परिवर्तन हो सकता है। प्रेशर और टेम्परेचर है तो प्रेशर और टेम्परेचर जो है वो आयतन को प्रभावित करती है। तो हम ये मान सकते हैं कि जो अवस्था फलन है वो दो चरों के संबंध को दर्शाता है। यहाँ पर हम ले रहे हैं एक आदर्श गैस समीकरण PV बराबर RT। यदि हम NRT भी लेते हैं तो मोलों की संख्या के आधार पर उसे व्यक्त किया जा सकता है, लेकिन यहाँ पर हमने केवल लिया है PV is equal to RT। तो यदि वॉल्यूम निकालना है तो V equal to होगा RT upon P। तो यहाँ पर जो R है वो गैस स्थिरांक है, तो एक स्थिर मान हो गया। तो जो आयतन है वह किस पर निर्भर कर रहा है? प्रेशर और टेम्परेचर पर, क्योंकि आयतन जो है गैस की जैसे जैसे हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो आयतन भी बढ़ता जाता है और दाब बढ़ाने पर आयतन में कमी होती है, तो आयतन दोनों ही चीज़ों से प्रभावित हो रहा है। तो यहाँ पर जो आयतन है वह टेम्परेचर और प्रेशर यानी ताप और दाब दोनों का फलन होता है। यहाँ पर ग्राफ है, हम देख रहे हैं कि ए से बी तक परिवर्तन हो रहा है, तो ए प्रारंभिक अवस्था है और बी अंतिम अवस्था है। यहाँ पर ए में जो T1 P1 है और बी तक जब पहुँचते हैं तो P2 और T2 है, जबकि अलग-अलग पथ से भी हम ये प्रवेश कर सकते हैं बी तक। यहाँ पर देखिए एक पथ है W1, दूसरा पथ है W2 और तीसरा पथ है W3। तो अलग-अलग पथ से बी तक पहुँचने में किया गया जो कार्य है वह भी अलग-अलग है। तो यहाँ इस ग्राफ में हम अवस्था फलन को समझ पा रहे हैं कि किस तरह से ए से बी तक पहुँचते हैं तो दो चर जो है कैसे इस अवस्था को प्रभावित कर सकती है जब भी कोई तंत्र ए से बी तक पहुँचता है। अवस्था फलन के कुछ उदाहरण हैं। अवस्था फलन मुख्य रूप से कौन-कौन से होते हैं, चलिए अब हम ये जानते हैं। एंथैल्पी, एंट्रोपी, आंतरिक ऊर्जा, गिब्स ऊर्जा, दाब, ये सभी अवस्था फलन होते हैं। अब हम जानेंगे कि तंत्र के कुछ ऐसे भी गुण होते हैं जो कि पथ पर निर्भर करते हैं। किसी भी तंत्र के प्रारंभिक अवस्था और अंतिम अवस्था पर निर्भर नहीं करते, बल्कि पथ पर निर्भर करते हैं। इसका एक बहुत अच्छा उदाहरण हम ले सकते हैं कि यदि हम नीचे खड़े हैं किसी बिल्डिंग में और हमें जाना है सिक्स्थ फ्लोर में, तो नीचे से लेके सिक्स्थ फ्लोर तक की जो ऊंचाई होगी एच, वो यहाँ अवस्था फलन है। लेकिन नीचे से सिक्स्थ फ्लोर तक पहुँचने में हमें कुछ ना कुछ कार्य करना पड़ता है। तो यह कार्य निर्भर करेगा कि हम सीढ़ी से सिक्स्थ फ्लोर तक पहुँचते हैं या लिफ्ट से सिक्स्थ फ्लोर तक पहुँचते हैं।
तो ये एक पथ फलन है। तो कार्य एवं ऊष्मा W एवं Q पथ फलन को दर्शाते हैं। अब हम जानेंगे कि अवस्था फलन के कौन-कौन से गुण हैं। जैसा कि हमने जाना परिभाषा में ही कि अवस्था फलन किसी भी तंत्र के प्रारंभिक एवं अंतिम अवस्था पर निर्भर करता है, उसके पथ से वो स्वतंत्र होता है, यानी पथ पर वह निर्भर नहीं करता है। दूसरा पॉइंट है कि दो या तीन यदि अवस्था फलन है तो उसके मान पर भी वो निर्भर करता है, यानी उनके निर्धारण हो जाने पर किसी भी तंत्र में प्रेजेंट जो दो से तीन जो उसके अवस्था फलन है, यदि उनका निर्धारण हो जाता है तो बाकी जो अन्य अवस्था फलन है उनका मान भी स्वतः निश्चित हो जाता है। अगला गुण है कि किसी भी ऊष्मागतिक साम्यावस्था की जो स्थापना है वो तभी हो पाती है जबकि स्थूल गुण समय के साथ परिवर्तित नहीं होते हैं।